हेलो फ्रेंड्स अभी हम इस सक्त हिमाशल प्रदेश में हैं सोलन सिटी और यहां पे बड़ा अच्छा मौसम हो रहा है यहां की पूरी वादियां भरफ की चादर से ढग गई है अभी एक घंटे पहले यहां पे बहुत बरसात हुई और अब हर जगा बादली वाद है अगर मैं कैमरा आपको घुमाता हूं तो आप देखेंगे दस्तर बच्चों की गर्मियों की छोटिया होती है मैं जून के महिने में और हमारा घर भी है सोलन में मेरे बच्चों के नाना नानी का घर यहां पे है सोलन सिति बें और बच्चों को यहां प्यार और भॉहत फसंद है हंभित फैमली यहां पर असर है करते हैं और यहां का ठंड़ा मौसम पर बच्चों को अपने और काफी अकर्षित करता है यहां की वादियां और यहां के लोग आसकर पर पर कफिल प01 हैं कि फोलन सिटी में हम लोग इस वक्त थोड़े से इंटीर में हैं इसे ऐसे दिवाज़ विलिज के नाम से जाना जाता है और यहां पर आप देखेंगे आसपास mostly खेती हैं हरी हर्याली है केत हैं तो बिसकरी हम लोग हैं तो शिटी में पर शिटी से थोड़ा सा ऊपर हैं अगर हम यहां नहीं नहीं दिखेंगे न यहां से में ड्रोड के लिए अगर जो विए जिन और उपर आने में थोड़ा सा टाइम जागा लिग जाता है 15-20 मिन लग जाते हैं और यह तक लिए अच्छा भी है योटि शैरों में हम लोग जाता चलते फिर पर नहीं है जैसे घर से बहार निकले तो कि दो वहीं पर गाड़ी खड़ी होती है पार्किंग ऑंसे पार्किंग से फार करते हैं गाड़ी टेंशते हैं फिर अफने गर में चले जाते हैं तो देखें को फिजिकल एक्टिवीटी नहीं और यहां पर देखेंगे कि उपर घरों तक कोई गाड़ी नहीं आती यहां पर पैदल ही आना पड़ता है और कोई और कोई साधन भी नहीं है यहां पर कुछ-कुछ जगा पकी टाइले भी लग गई है जि ऑन्निस बीस डिग्री चल्सियस हो रहा है थंदा मौसम है 21 डिग्री और रात का उन्निस अठारा चला जाता है और आज के दिन भारिश का काफी अदुमान था कि काफी बारिश होनी है और पॉग भी थी और यहां पर आसपस फॉगी है बादलों के बीच हम लोग बैठे हैं बहुत अच्छा लग रहा है और आप भी आईए हिमाचल सिटी खासकर की जून जुलाई के महिने में तो आपको बड़ा अच्छा लगेगा और शॉट्स भी आपको मिलेंगे अगर आप फ झाल